इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं एक हजार आठ श्री आदिनाथ दिगंबर जैन मंदिर, आर के कॉलोनी, भीलवाड़ा, राजस्थान।
या हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। जीवन में एक बात ध्यान रखना, कुछ चीजें हमारे अंदर होना चाहिए और कुछ चीजें हमारे अंदर नहीं होना चाहिए। इन दोनों चीजों का अनुपात बना के रखना चाहिए। जैसे एक माँ जब भोजन पकाती है तो वो अनुपात रखती है, दाल में पानी का, चावल में पानी का, आटे में पानी का, सब्जी में मिर्च का, कितना नमक डालना है। करेला होगा तो दो बार नमक डालेगी, आटा होगा उसमें उतना ही पानी डालेगी जितना जरूरत है। और जो नया नया व्यक्ति आटा गूंथेगा वो पानी बहुत ज्यादा डाल लेगा। ये अनुपात यानी बैलेंस। तो भोजन बनाते समय एक बैलेंस रखा जाता है कि क्या चीज कितनी डालनी है। ऐसे जीवन में भी बैलेंस रखना चाहिए कि क्या चीज करनी है और क्या चीज नहीं करनी है। जिस दिन बाहर खाना होता है, किसी के यहाँ शादी में जाना हो, उस दिन आपके घर में भोजन नहीं बनता। आप ध्यान रखते हो कि आज भोजन नहीं बनाना है। और जिस दिन बाहर नहीं जाना हो उस दिन भोजन जरूर बनाते हो। आज नीति के विषय में यही बात कह रहे हैं। घास का तिनका छोटा सा होता है। देखा आप लोगों ने घास का तिनका, सूखा घास, घास का तिनका छोटा होता है, रुई के तिनके, रुई के टुकड़े उससे भी हल्के होते हैं। लेकिन जो मांगता है जीवन में किसी से कुछ भी, वो सबसे हल्का होता है। मनुष्य है, मांगने वाले नहीं बनना चाहिए। हम मनुष्य हैं, हमें देने वाला बनना चाहिए। मांगने वाला बनने से छोटे हो जाते हैं। आप क्या हैं, बेगर हैं कि गिवर हैं? माता पिता हो या गुरु हो, उनसे तो हक से ले लेना चाहिए, लेकिन दुनिया से आप मांगने वाले हो कि देने वाले हो? भगवान एक दिन मंदिर में बैठे थे और हमसे कह रहे थे, कह रहे थे कि ये लोग हर रोज मांगने आते हैं, कभी मिलने नहीं आते।
भगवान कह रहे थे कि हर रोज तुम मांगने आते हो, कभी मिलने भी आया करो। फिर मैंने सोचा कि भगवान से क्या बोले। मैंने एक बात लिखी कि दो भिखारी देखे दुनिया में, एक मंदिर के बाहर और एक मंदिर के अंदर। दो मांगने वाले देखे हैं, एक मंदिर के बाहर और एक मंदिर के अंदर। अगर मंदिर के अंदर भी आकर के तुम परमात्मा से कुछ मांग कर रहे हो, तुम अभी बैगर हो। तो क्या किया जाए? भगवान से कभी मांगना नहीं, भगवान से पुकार करना, अरज करना, मांगना नहीं, क्योंकि मांगने वाला छोटा हो जाता है। पता आपको जैन मुनिराज के लॉन्च क्यों करते हैं दिगंबर मुनिराज? क्योंकि वो किससे क्या मांगेंगे? दस का नोट दे दो, कटिंग कराना है। नहीं, जो देते हैं वो कभी मांगते नहीं है, वो अपने हाथों से बाल निकाल लेते हैं, मांगते नहीं। इसलिए मांगने वाला नहीं, देने वाला बने। अगर आप मांगने वाले बनते हो तो बहुत छोटे हो जाते हो। लेकिन एक बात ध्यान रखना, कहीं कहीं जीवन में मांगना भी चाहिए, बैलेंस बना के रखना। किससे मांगना चाहिए? गुरु हैं, प्रभु हैं, माता पिता हैं, इनसे तो हक से मांगना चाहिए। छुड़ा भी लो तो कोई बात नहीं, हमारे हैं, लेकिन देने वाला बहुत श्रेष्ठ होता है। और मैंने देखा कि परमात्मा से मांगने वाले तो बहुत हैं, परमात्मा से मांगने वाले बहुत हैं, लेकिन उनको समय देने वाले बहुत कम लोग। अगर आप कुछ मांग करते हो गुरु से, परमात्मा से, तो उनको देना भी सीखो, देना भी सीखो। जिसके सहारे चल रहे हैं, जी रहे हैं, उसके लिए क्या कर्तव्य होना चाहिए, इसका भी बोध रखना चाहिए। नीति कह रही है, जो हवा चलती है ना, हवा, हवा भी मांगने वाले व्यक्ति से दूर होकर चलती है। पूछो क्यों? जो हवा चलती है ना, वो मांगने वाले व्यक्ति से बड़ा दूर होकर चलती है। उसको भी डर लगता है कहीं कुछ मांग ना ले। हमारे एमपी में कहते हैं जो शाना व्यक्ति होता है ना, वो कहीं भी कुछ भी निकाल लेता है, उससे हर कोई बच के चलता है। कभी क्या काम निकलवाए तुमसे पता नहीं चलेगा। इसलिए जो मांगे उससे दूर रहो, उससे दूरी बना के रखो, क्योंकि क्या पता वो कब मांग ले और कब क्या देना पड़े। और श्री राम ने एक बात कही थी कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। इसलिए कभी मौका पड़े वचन देने का तो वचन मत देना, प्रवचन देना।
वचन दिया दशरथ ने तो दुखी हो गए। वचन दिया ना किसने? दशरथ जी ने वचन दिया तो दुखी हो गए। जिन जिन लोगों ने वचन दिया वो दुखी हो गए। रक्षाबंधन की कथा कभी जैन आगम से पढ़ो तो मालूम चलेगा कि राजा पद्म ने वचन दिए तो मुनियों पे उपसर्ग हो गया। इसलिए वचन मत देना किसी को, और जीवन में कभी भी परिस्थिति आ जाए मांगने मत चले जाना। मांगने गए हो तुम बहुत छोटे हो जाओगे। मांगने वाले के साथ कोई भी रहना पसंद नहीं करता। ना मानो आप तो थोड़ी थोड़ी सा कभी मांग के देख लो, आप देखना जिस दिन बोली हो मंदिर में उस दिन सब एक दूसरे को देखते हैं, ऊपर नीचे देखते हैं, बोली लगाने वाले को ही देखता। आपके यहाँ कोई रिश्तेदार आ जाए जिसकी परिस्थिति थोड़ी सी खराब हो, आप समझ जाते हो मांगने आया है, उसको देखते ही नहीं हो। हाँ हाँ हाँ, मिलते मिलते हम आते आते वो खिसक जाते हो। मांगना नहीं, देना सीखे। देने वाला व्यक्ति बहुत बड़ा होता है। और लेकिन आपसे कोई मांगे तो देने में न चूके। दोनों बातें समझना, बैलेंस, नमक में नमक, पानी में पानी, बैलेंस बना के रखना। एक पूरा लाइफ का बहुत बड़ा बैलेंस बना के रखना। मांगना कभी नहीं, लेकिन कोई मांगे तो देने से चूकना भी नहीं, चूकना भी नहीं। किसी ने पूछा राम से कि आप सुना है कि उदार मना है? राम बोले हाँ मैं उदार मना हूं। तो आपकी उदारता का क्या प्रतीक है? राम बोले अगर किसी को वचन दिया है प्राण भी चले जाएंगे, मैं अपना वचन बदलता नहीं हूं। कुछ दिन बाद ऐसे ही हुआ। सीता हरण के समय राम बैठे थे अपने पत्थर के आसन पर और विभीषण को सामने से आता देख राम कहते हैं आइए लंकेश। विभीषण को स्थान दिया, चर्चा वार्ता हुई और राम कहते हैं अभी युद्ध होगा, अगर रावण नहीं माना तो युद्ध होगा और युद्ध जीतने के बाद आप लंका के राजा बनेंगे, भले युद्ध में क्यों ना जीतूं। बात तो हो गई पूरी, बात हो गई पूरी। पीछे से मंत्री आके कहते हैं ये आपने क्या कर दिया, अनिष्ट हो गया। बोले आपके पिता ने वचन दिया था तो आपको वनवास हुआ है, आपने वचन देकर के तो अनिष्ट कर दिया। बोले मैंने क्या गलत किया? बोले अगर रावण मान गया और उसने सीता लौटा दी तो कहां का राज दोगे? राम बोले मैं उदार मना हूं, अयोध्या का राज दे दूंगा।
राम ने देना सीखा तो राम आज भी राम है, और जिसने लेना सीखा वो रावण बन गया। कई लोगों का नाम होता है ला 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 ला, कई लोगों का होता है दा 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 दा। जो देने वाले होते हैं उनको दादा बोलते हैं, जो लेने वाले होते हैं उनको। ऐसे ही एक व्यक्ति एक दिन गांव में कहीं टहलने जा रहा था, धोखे से कुएं में गिर गया। अब वो कुएं में गिर गया, वो पेड़, कुएं में पेड़ था, उसमें लटक गया वो। एक व्यक्ति ने कहा भैया अपना हाथ दो, दे ही ना। दूसरा है बोले हाथ दो, वो दे ही ना। एक शाणा आया, बोले भाई ये ऐसे नहीं देगा, ये लाला वाला है। बोले लो भैया मेरा हाथ लो, तो तुरंत ले लिया। मरते समय भी मांगने वाले की प्रवृत्ति कैसी होती है, मरते समय भी मांगने वाले की प्रवृत्ति कैसी होती है, विचार करना। आप किस कैटेगरी में आते हैं, देने वाले की मांगने वाले? इसलिए मांगने वाला छोड़ करके ये शब्द आपके जीवन से निकल जाए, देने वाला बने। और सबसे कीमती चीज होती है समय। दुनिया की सबसे कीमती चीज होती है समय। आप अपनों को समय देना भी सीखें, जिनके नियोग से आपका जीवन चल रहा है, जिनके नियोग से आपका परिवार पल रहा है, ऐसे प्रभु को, ऐसे गुरु को समय देना भी सीखें। ध्यान रखना, आप मांगने के अधिकारी हो, वो देने के अधिकारी हैं, लेकिन कभी धोखे से उन्होंने सोच लिया तुमको देना पड़ेगा, देना पड़ेगा। महाभारत का नाम सुना आप लोगों ने? सुना है महाभारत का नाम? जब महाभारत हुई, जब महाभारत हुई तो उसके पीछे का कारण ढूंढा गया, तो कारण रहा लोभ। कारण क्या रहा? लोभ। दुर्योधन को सिर्फ चाहिए था, देना कुछ नहीं था। जब समझौता होता कभी किसी युद्ध में, तो बोला गया दुर्योधन से कि तुम सिर्फ पांच गांव दे दो पांडवों को। दुर्योधन ने कहा एक पांच गांव सुई की नोक बराबर जमीन नहीं दूंगा, जो तेरा सो मेरा, जो मेरा सो मेरा। राम ने तो ये नहीं सिखाया। राम ने कहा जो तेरा सो तेरा और जो मेरा सो भी तेरा। और दिगंबर मुनि कहते हैं न तेरा न मेरा, ये दुनिया झूठा झमेला।
लगता है चीज हमारी है, किसी की नहीं है। आपको लगता है कि चीज हमारी है, किसी की, भैया इस चक्कर में नहीं पड़ना, किसी की नहीं है। लोभी कभी मत बनना, लोभी कभी मत बनना। मुझे चाहिए है, मुझे चाहिए है, ये सोच करके, ये सोचना बंद करके ये चिंतन चालू करें, मुझे देना है, मुझे देना है। ऐसा करो आप लोग हाथ, और इस हाथ से देने का प्रयास करो। लेने वाला नीचे हो गया, छोटा हो गया, लेने वाला छोटा हो गया। और एक बड़ी सुंदर प्रवृत्ति है जैनों में, और जैनों में क्या बोले, भारतीयों में कह ले तो अच्छा रहेगा। वो गुटखा खाते हैं, और वो गुटखा खाने वाला व्यक्ति ऐसा होता है कि वो तो लेबर से भी बोलता है भैया देना गुटखा, और लेबर से भी वो गुटखा लेके खा लेता है। मांगने वाले की ये प्रवृत्ति होती है। मतलब वो गुटखा जो होता है, गुटखा जिसको गधा भी खाना पसंद नहीं करता, वो तंबाकू के पत्ते, ये देना जरा भैया, देना भैया। क्या मांगना, अपने आप को एक व्यक्तित्व बनाओ, मांगना नहीं देना सीखो। जब आपके हक की बात हो जरूर कहना, तब जरूर कहना। अगर आपने एग्जाम दिया है, कोई नंबर कहीं काट लिए गए हैं, जरूर मांगना, वहां मत शांत बैठना। नहीं तो बोलो आपने तो बोले महाराज जी बताया है कि मांगना नहीं, तो राम क्यों गए लड़ने के लिए रावण से, छोड़ देते। अपने हक की चीज हो कभी छोड़ना नहीं। लेकिन कहते हैं नीतिकार कि अपनी औकात से ज्यादा कभी मांगना भी नहीं। जितने के हकदार हो उतना जरूर लेना। ये आज की नीति अगर आपके जीवन में उतर जाएगी तो आप सब तर जाएंगे। उतारिए इस नीति को, जीवन में उतारिए। गिवर बने, बेगर ना बने। मांगने वाला व्यक्ति आंखें नीचे करके खड़ा होता है, देने वाला व्यक्ति छाती चौड़ी करके खड़ा होता है। लेकिन इसका दुरुपयोग नहीं करना। जो मांगना है उसकी मांग रखना, जो देना है वो देना भी बैलेंस बना के चलना। नहीं तो आप अधूरी बात समझ लो तो गड़बड़ हो जाएगा सब। अधूरा मत समझना, अधूरा समझ लो गड़बड़ हो जाएगा। ये महावीर स्वामी का शासन है, इसमें देना सिखाया है। कोई पूछे आपसे कि जैन लोग इतने अमीर क्यों होते, तो कहते ना भैया हमारे भगवान सब कुछ छोड़ के गए हैं, हमको ही दे गए तो हम लोग अमीर हैं। और वो इतना दे गए हैं कि उनको गए 2550 साल हो गया, फिर भी हमारे पास खत्म नहीं हुआ है। ये हमारे भगवान की देन है।
और बचपन में मुझे एक बात सिखाई गई थी, वो आज याद आ रही है कि बेटा जब जब मांगोगे छोटे हो जाओगे, और इतने छोटे हो जाओगे कि जमीन में चल रही चींटी भी तुमसे बड़ी रहेगी। अगर तुमने किसी से कुछ मांग लिया है तो आप वर्थलेस हो गए हो। और जितना बड़ा व्यक्ति हो उसको उतना कम बोलना चाहिए, उतना कम मांगना चाहिए। आप लोग घर जाते हो ना, जितने पुरुष वर्ग यहां पर है वो सब घर जाते हैं, फिर थाली लगती है उनके सामने, पत्नी से कहते लाओ दो, देना रोटी देना। ओहो, घर का मालिक रोटी मांग रहा है, घर का मालिक रोटी मांग रहा है, क्या बना है, दो रोटी और देना। ओहो, कभी मन बन जाए तो हमारे पास आ जाना, तुमको रोटी के चक्कर नहीं लगाना पड़ेंगे, रोटियां तुम्हारे चक्कर लगाएंगी। ये जैन दर्शन सिखाता है, ये जैन दर्शन सिखाता है कि तुम अगर चक्कर लगाओगे रोटियों के, आप लोगों ने साथ साथ चक्कर लगा लिए ना, अब तुम्हारे तुम रोटियों के चक्कर लगाओ। हम किसी के चक्कर नहीं लगाते, रोटियां हमारे चक्कर लगाती हैं। आप दोनों हाथ से कमाते हो, सुकून से एक हाथ से नहीं कमाते हो। हम किसी हाथ से नहीं कमाते, दोनों हाथों से खाते हैं। देने वाले का कमाल है। इसलिए देना सीखे, लेना लेना ना सीखे। लेने की प्रवृत्ति व्यक्ति के साथ मैंने देखा कि जिसको मांगने की आदत हो जाए ना, और कुछ लोग ऐसे होते हैं वो उधार सिस्टम रहता है जीवन का उसका, इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी इसके सर, कुछ पैसे इससे ले लिए, फिर उसके इसको लेके चुका दिए, उसी को नहीं पता कि इसको कितने देना है। ऐसे व्यक्ति का फोन बज जाए ना, डर लगता है। वो बोले भैया पांच सौ रुपये देने जरा, पहले आप सोच लेते तो डूब गए। आपको अपनी इज्जत बना के रखना हो, पोजीशन बना के रखना हो, सबके बीच में अपना व्यक्तित्व बना के रखना हो, मांगना मत, देना सीखे, मांगना ना सीखे। शेष अपन और कभी आगे देखेंगे। आप सभी इस बात को अपने जीवन में उतारना। भगवान महावीर स्वामी की।
नीति क्लास, नीति क्लास।
नीति क्लास।